बालोत्रा सहर के जेरला रोड पर मंगलवार को एक रोडवेज बस ने रहा चलते व्यक्ति को कुचल दिया इस हाथ से में घायल सक्स की इलाज के दोरार मौत हो गई चानकारी के मताबिक शहर के ओद्योगी क्षेतर जेरला रोड पर मंगलवार सुबह एक व्यक्ति फैक्टरी में काम करने के लिए घर से निकला था इसी दर्मियान घर से मात्र 200 मीटर की दूरी पर ही तेज रप्तार रोड वेज बस ने पैदल रह चल रहे व्यक्ति को कुचल दिया इसके उपार आजपास के लोगों ने नीजीव वाहन के मात्यम से बालोत्रा के राज किये नहटा अस्पतार पहुचाए गया जहाँ पर इलाज के दौरान वेक्ति ने दम तोड दिया मिर्तिक वेक्ति की पैचान लक्षमी नान लोहार की रूप में हुई पुलीश ने मिर्तिक क्या सव पोश्मार्टम के लिए राज के चिकित साले के नहटा अस्पतार की मोर्चरी में रखवाया पुलीश द्वारा पोश्मार्टम वेबाद सव परिजनों को सुपर्ट किया जाएगा वही बालोत्रा पुलीश ने मौके पर पहुच कर खटना की जानकारी ली कि आजमी था उसके कमाने वाला कोई नहीं था पिछला पांट साल कर बैठा है और वो मिसेज ब्रणपोर से करती है दो बच्चिया उसकी साधी थे जनुरी के मैने पहिस थारी की और उसकी ऑन स्पोर्ट तक्र लगने के बाद सी खतब हो गया बाई बसे यह बूत बूती ब सब्सक्राइब के बिलुकुल किंदर रहा था तो उसे पहले थे खड़े थे तो बसे तीरे सलती थी अब रोड हो गया तो बसे तेज सलती है तो इसको सफिट में ले लिया और और उन स्पोर्ट हो गत्म हो गया उसके कमाने माला कोई नहीं है पांस बच्चिया है बाईस ब सब्सक्राइब कर दो दोनों तरब से प्रसंद की गलती है चानकारी के मुताबिक बालोतरा सहर के बीतरी शेत्र में और बिच बनकर त्यार हो गया है पर अभी तक और बिच शुरूर नहीं हो पाया है जिसके कान से बसे और बड़े वान संक्री गलियों तदर रियाईसी इ लाकों से गुजर रहे हैं जिससे आए दिन हाथ से होने की आशनकाय रहती है हाथ से के बाद आजपास के इस्तानिय लोगों ने और बिच को शुरू करवाने की मांग की क्योंकि संक्री गलियों से बड़े वान आवागवन के कारण पैदर लागिरों तदा छोटे वांचा लाकों को परिशानियों का साब ना करना पड़ता है इस्तानिय परशासंदारा वह इस्तानिय नेता और बिच को शुरू करवाने को लेकर बात को गंबिन नहीं ले विया इसी को लेकर लोग ने सड़क पर ही धरना देकर परदर्शन किया वहीं परशासंदार पुलीस के आ